हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो को फुल वॉच करिएगा तो आप गार्डनिंग करने में 50 परसेंट सक्षम हो जाइएगा। पहली बार बागवानी करने जा रहे हैं तो अपनाएँ ये टिप्स जो मैं अभी आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। वीडियो को छोड़ कर के बिल्कुल मत जाइएगा, क्योंकि अगर वीडियो को छोड़ कर के चले गए तो आप गार्डनिंग करने में चुक जाएँगे। अगर स्टार्टिंग करने जा रहे हैं गार्डनिंग तो आप नहीं कर पाएँगे और आपको काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आएगी और फिर गार्डनिंग करना ही भूल जाएँगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं गार्डनिंग करने का ध्यान कहाँ से आता है। अगर आप नए घर में शिफ्ट हुए हैं, आपके पास एक छोटा सा बगीचा बनाना चाहती हैं, लेकिन दिक्कत है कि बागवानी आपको बिल्कुल भी नहीं आती, ठीक है। अगर आपको बागवानी बिल्कुल नहीं आती है और घर में बागवानी करने का शौक़ आ गया है, मतलब मन कर रहा है कि छोटा सा एक बगीचा बनाएँ जिसमें फूल पौधे लगाएँ, तो इससे घर, फूल पौधे लगाने से घर में चार चाँद तो लग जाते ही हैं, साथ में घर का माहौल भी खुशनुमा बनता है। पेड़ पौधों से घर के सदस्यों को ताज़ी हवा मिलती है और उनका स्वास्थ्य अच्छा रहता है। लेकिन परेशानी तब आती है जब आप पहली बार घर में बगीचा बनाना चाहती हैं। लेकिन इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, बस आप बागवानी के छोटे-छोटे उपाय जान लेंगे तो इसके बाद आपको बागवानी करने में डर नहीं लगेगा और आपकी बगीचा हरियाली से भरा रहेगा। बागवानी करने जा रहे हैं तो सबसे पहली चुनाव आपको करना है जगह का। आप किस जगह पे बागवानी करना चाहते हैं। आप अपने बगीचे के लिए ऐसी जगह चुनें जहां आपके पौधों को पाँच से छः घंटे की सीधी धूप मिल सके। एक या दो घंटे में पौधे नहीं पनप सकते हैं दोस्तों, और अच्छे से ग्रो नहीं होते। ऐसी जगह पर पौधों को ना रखें जहां तेज़ हवा आती हो। तेज़ हवा से आपके पौधे गिर सकते हैं। आप अपने बगीचे ऐसी जगह बनाएँ जहां से आप अपने पौधे को आसानी से पानी दे सके और वहाँ पे आप अच्छी से तरह से पहुँच सकें, देखभाल उसको अच्छी से कर सकें। क्योंकि नहीं अगर उसके पास पहुँच पाएँगे पौधों के पास तो हम नहीं उसे गुड़ाई कर पाएँगे और नहीं उसमें हम अच्छे से पानी दे पाएँगे, नहीं उसमें खाद दे पाएँगे। तो इस बात का भी ध्यान रखना है, कहीं भी ऐसे ही ऊँचे जगह पर जहाँ धूप आ रहा हो नहीं रख दें पौधों को, उससे आप अच्छे से देखभाल नहीं कर पाएँगे। दूसरी बात ध्यान देने लायक ये होता है कि अगर आप टेरिस पे मतलब रख रहे हैं पौधे तो ठीक है, लेकिन बालकनी में अगर रख रहे हैं तो हल्के पौधों का, हल्के गमले का चुनाव करें। बालकनी में बगीचा बनाने के लिए हल्के गमलों का उपयोग करना सही रहता है। गमले हल्के होने से बालकनी पर उसका वज़न ज़्यादा नहीं पड़ता है इसके अलावा हल्के गमलों को एक जगह से दूसरे जगह ले जाने में भी आसानी होती है और आप अपने गमले को हटा हटा करके सफाई भी कर सकते हैं, क्योंकि जहाँ भी गमले रखे हैं वहाँ तो सफाई करना ज़रूरी हो जाता है, नहीं तो वहाँ पे जैसे उसके ड्रेनेज होल से जो पानी निकलते हैं उसके साथ कुछ मिट्टी भी कभी-कभी बाहर आती है, तो उसे हटाकर अगर नहीं साफ़ करेंगे तो आपके टेरिस या फिर छत जो भी हो गंदे हो जाएँगे और बहुत दिनों बाद फिर वो काई लग जाता है और बहुत ज़्यादा छत में सीलन भी आ सकती है। तो इन सब बातों को ध्यान रखते हुए ही गार्डनिंग करनी चाहिए। और अगर आप भारी भरकम गमले रखते हैं तो आपको उठाने में परेशानी होगी, एक जगह से दूसरे जगह ले जाने में भी परेशानी होगी और उसमें ड्रेनेज की भी दिक्कतें आती है, जैसे कि ड्रेनेज होल से आसानी से पानी उसमें से बाहर नहीं आ पाता। तो हो सके तो अगर स्टार्टिंग कर रहे हैं तो छोटे-छोटे फ्लावर्स के पौधों से स्टार्टिंग करें। जैसे सीजनली फ्लावर्स अभी आपके गेंदे के फूल हैं तो स्टार्ट करना चाहते हैं तो गेंदे के फूल नर्सरी से लेकर के उसे अपने यहाँ शिफ्ट करिए और फिर उसकी देखभाल करिए। आप अगर पहली बार गार्डनिंग करने जा रहे हैं तो आपको छोटे पौधों से ही शुरुआत करना चाहिए, क्योंकि छोटे पौधे आसानी से ग्रो हो जाते हैं, उन्हें कम देखभाल की ज़रूरत होती है। जैसे में गेंदे के फूल हो गए, तुलसी गाछ हो गया, पुदीना और कुछ बारहमासी फूल जैसे हैबिकस फ्लावर हो गए, लहसुन या फिर पालक, मूली, ये सब भी आप सीजनली प्लांट्स लगा सकते हैं। अगर आप घर में गार्डनिंग करने जा रहे हैं तो आपको ऑर्गेनिक खाद के बारे में भी थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। गमले में उगाए जाने वाली सभी तरह के पौधों की अच्छी तरह बढ़ने के लिए उसे नियमित ऑर्गेनिक खाद डालनी चाहिए। आप चाहें तो घर में बनी हुई खाद का भी उपयोग कर सकते हैं, जैसे गोबर का खाद होता है, नीम की खल्ली, गोबर और नीम की खल्ली को एक साथ मिलाकर खाद तैयार कर सकते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। मिट्टी में अगर गोबर की खाद और नीम की खल्ली मिलाकर आप किसी भी पौधे को लगाएँगे तो बहुत अच्छा ग्रो करेगा। नीम की खल्ली में कार्बन, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम होता है, जो आपके बगीचे के पौधों के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक होता है। पानी देने का समय भी ध्यान रखना होता है दोस्तों। किसी भी पौधे में डेली पानी डालने का ज़रूरत होता है तो किसी किसी पौधों में एक सप्ताह पर भी पानी दे सकते हैं। अगर आपके बगीचे के पौधों को अच्छी धूप लगती है और हवा भी ठीक लगती है तो ऐसे में पौधों की मिट्टी भी जल्दी सूख जाती है। इसी कारण से पौधों का एक निश्चित समय पर पानी देना बहुत ज़रूरी होता है। मैं अपने छत पर जो भी पौधे लगाई हूँ उन्हें दो से तीन दिन में पानी तो अभी ठंड के दिन में देना ही पड़ता है और अगर गर्मी का दिन हो तो उसे सुबह और शाम दोनों टाइम पानी देना पड़ता है। तो इस बात का ध्यान आपको रखना है कि आपके कौन से पौधे में कब पानी की आवश्यकता होती है, वो देखते रहिएगा। उसकी मिट्टी जब सूखने लगे तो उसे पानी दे दें। बालकनी में पौधों को पानी देने के लिए आप वाटरिंग कैन का टूल का उपयोग कर सकते हैं। यदि मिट्टी सूखी लगी तभी पानी देना चाहिए, इस बात का विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए। दोस्तों, अगर आपके पास छोटी जगह है तो आपको वर्टिकल गार्डनिंग करना चाहिए। आपके पास छोटी जगह है या आपकी बालकनी छोटी है और आप हैंगिंग बास्केट का उपयोग करके अपने पौधों को वर्टिकल रूप से उगा सकती हैं। ऐसा करके आप अपने बगीचे की खूबसूरती में चार चाँद लगा सकते हैं। मेरे पास तो टेरिस है तो मैं यहाँ टेरिस पे गार्डनिंग करती हूँ और मैं अभी पिछले साल से ही स्टार्ट की हूँ। पहले मैं नीचे ही करती थी गार्डनिंग, अभी मैं स्टार्ट कर दी हूँ एक साल से लगभग टेरिस पे गार्डनिंग करना। जब आप पौधे लगाने जा रहे हैं तो एक बात का और ध्यान देना होगा दोस्तों कि उसमें फंगस लगते हैं तो फंगस के लिए स्प्रे भी करना होगा। तो क्या चीज़ स्प्रे करना होगा? उसमें आपको नीम का तेल आता है, उससे स्प्रे कर सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं वीडियो में ये नीम खल्ली है तो जिस तरीके से नीम खल्ली होता है वैसे ही नीम का तेल भी मार्केट में आपको मिल जाएगा। और कैसे देना है नीम खल्ली को मिट्टी में, उसे आप वीडियो देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। तो नीम खल्ली और नीम तेल का स्प्रे कैसे करना है वो भी आप जान पाएँगे। तो वीडियो में आप विजिट करके देख लीजिए कि नीम ऑयल का कैसे स्प्रे करें। बगीचे या गमलों के पौधों को फंगस के प्रकोप से बचाने के लिए पौधों के पत्तों और मिट्टी पर 15 से 20 दिन के बीच में नीम तेल का स्प्रे ज़रूर करें। प्रत्येक 15 दिन के बीच स्प्रे करने से कीटों और पानी से पौधों पर जो फंगस लग जाता है, उसे बचाया जा सकता है। ऐसा करके आप अपने पौधों को सुरक्षित रख सकते हैं। और अगर सुरक्षित रहेंगे तो पौधे अच्छे से ग्रो करेंगे, अच्छे से फ्लावरिंग करेंगे और अच्छे से फ्रूटिंग भी करेंगे। और फंगस लग जाएगा तो आपका पौधा वहीं पे ख़राब हो जाएगा। अधिक मात्रा में पौधों को पानी देने से गमले के नीचे रखी हुई प्लेट, अगर प्लेट आप रखते हैं तो उसमें पानी ना लगने दें, उसे टाइम टू टाइम देखते रहें कि नीचे पानी लगा हुआ है। ऐसे आप गमले में ज़मीन पे रखे हैं तो उसे हटा हटा करके देखते रहें। ऐसे ज़मीन पे रखे हैं तो आपका क्या होगा कि गमले से जो ड्रेनेज होल उससे पानी बह करके बाहर तक आ जाता है, जो आसानी से आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से रहा पूरी गार्डनिंग का वीडियो। अगर आप गार्डनिंग करना चाहते हैं तो इन सभी बातों का आपको ध्यान देना होगा।
अगर आप पूरा वीडियो को अच्छे से वॉच किए हैं तो पहली बार बागवानी करने जा रहे हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, इन सभी बातों का ध्यान रखेंगे तो। तो चलिए वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। आप अगर नए हैं चैनल पे तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे और आप जान पाएँ और भी तरीके गार्डनिंग के और होम ऑर्गेनाइजेशन के। Thank you friends, thanks for watching.